हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है अनीता किचन में। आज हमने तवे पे चीनी डालने लग गए तो हमारे घर में सभी पूछने लग गए आखिर क्या बना रहे हैं। तो आज ना हम आपको ऐसी रेसिपी बताएँगे जो आपका ना पैसा काफ़ी सारा बचेगा भी और ये बहुत ही बढ़िया रेसिपी बन के तैयार होगा। लास्ट में आप देखिएगा आपको मज़ा ही आ जाएगी। हमने यहाँ पे डेढ़ चम्मच चीनी लिए हैं और साथ ही एक चम्मच सरसों की तेल डाल दिए है तवा पे और यहाँ पे पाँच से छः टमाटर लिए हैं, दो भाग में कर लिए हैं। यहाँ पे हमने टमाटर भी रख दिए हैं। और उसके बाद हमने यहाँ पे डाल देंगे हल्दी पाउडर आधी चम्मच। गैस को चालू कर लेना है, गैस को मीडियम रखना है, हाई मत कीजिएगा। हल्दी पाउडर डालने के बाद इनको हमें चलाते हुए पका लेना है। तो जब हल्का सा सॉफ्ट हो जाए ना टमाटर, तब इसमें हम डालेंगे, अभी मैं आपको बताती हूँ, पहले टमाटर को हल्का सा सॉफ्ट कर लीजिएगा। अभी इसमें डालेंगे ताज़ी फ्रेश एलोवेरा। अगर आपके पास नहीं है तो आप यहाँ पे एलोवेरा जेल ले सकते हैं, दो से तीन चम्मच। एलोवेरा डालने के बाद इनको हम अच्छे से मिला लिए हैं। अब इसमें डालेंगे आधी चम्मच कॉफ़ी। तो आधी चम्मच हमने यहाँ पे कॉफ़ी डाल दी है। इनको चलाते हुए पका लेते हैं। जब ये इस तरीके से सॉफ्ट हो जाए तब इसमें डालेंगे गुलाब जल। तो ये हमारे घर के बना हुआ गुलाब जल है। यहाँ पे हम एक चम्मच करीब गुलाब जल डाल दिए हैं। अब इनको चलाते हुए पका लेना है और हल्का सा सॉफ्ट कर लेना है। तो देखिए कुछ इस तरीके से जब हो जाए ना, जब हम क्या करेंगे, अब गैस को बंद कर देंगे और इस मिश्रण को पूरा बढ़िया से ठंडा कर लीजिएगा। या इनके ऊपर से बर्फ़ बर्फ़ रख दीजिए ताकि जल्दी से ठंडा हो जाए या पंखे के नीचे रख दीजिएगा। तो मैंने इनको अच्छे से ठंडा कर लिए हैं। जब ये अच्छे तरीके से ठंडा हो जाए तब इनको मिक्सी के जार में डाल लीजिएगा। तो सारे मिश्रण को डाल लेना है, बिल्कुल भी वेस्ट नहीं करना है। ये बहुत ही महंगी रेसिपी आज की जो है ना बनके तैयार होगी। तो यहाँ पे हमने सारे मिश्रण को जो है ना डाल लिए हैं मिक्सी के जार में। अब इनको बढ़िया से पीस लेना है। आप चाहे तो इनको छान के रख सकते हैं। तो देख सकते हैं हमने पीस लिए हैं और बहुत ही अच्छा सा कलर भी आए हैं। अब इनको हम एक बोतल में भर लेते हैं। तो कांच वाला बोतल में भर के रखिएगा। आप इनको पंद्रह से महीने दिन तक यूज़ कर सकते हैं। अगर आप फ्रिज में रख रहे हैं तो, बाहर में रख रहे हैं तो एक हफ़्ता तो आराम से इनको इस्तेमाल कर सकते हैं। आप इनको चेहरे पे लगाइए, हाथ पे लगाइए, पाँव पे लगाइए, बहुत ही बढ़िया ग्लो देगी। ये मिश्रण जो है बहुत ही आपके पैसे बचाने वाले हैं। आप इनको अगर एक हफ़्ता इस्तेमाल कर रहे हैं ना तो आपको बेहतरीन रिज़ल्ट मिलेगी। तो पसंद आए तो वीडियो को लाइक, शेयर, कमेंट, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। Bye bye.